हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको YouTube के create a post के बारे में बताऊंगा और इसके फीचर्स के बारे में भी हम बात करेंगे, जो ये क्या है और इसका यूज़ क्या है और कैसे आप इसका यूज़ कर सकते हैं और इसके प्रॉब्लम को भी हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि जब भी आप इसको ओपन करते होंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आता होगा। तो चलिए हम इसी के बारे में आज आपको बताएंगे। तो हम अपना YouTube ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स, YouTube ओपन करने के बाद नीचे में आप देख सकते हैं आपको एक प्लस वाला ऑप्शन दिख जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सबसे नीचे में देख सकते हैं एक ऑप्शन है create a post. तो इसका यूज़ क्या है? इसका यूज़ करके आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, इमेज पोल वाला ऑप्शन यहाँ पे आप डाल सकते हैं, क्यूज़ वाला क्वेश्चन पूछ सकते हैं और YouTube के वीडियो का भी प्रमोशन आप कर सकते हैं। अगर आप वीडियो क्रिएटर हैं तो आप अपने किसी भी वीडियो का प्रमोशन आप यहाँ से डायरेक्ट गैलरी से यहाँ पे पोस्ट करके कर सकते हैं। पहले क्या था, जो पहले जिसका 1000 सब्सक्राइबर था YouTube पे, उसी के पास ये सिर्फ create a post का ऑप्शन जाता था। उसके बाद हुआ 500 सब्सक्राइबर, लेकिन अब जो है ये जीरो सब्सक्राइबर पे भी इनेबल हो जाता है। और जो वीडियो क्रिएटर है उसके लिए तो सबसे अच्छा है जो वो अपने वीडियो का प्रमोशन कर सकते हैं, इमेज पोल वाला क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसके बाद क्वेश्चन पोल वाला क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन जब भी आप इसको ओपन करते होंगे आपके पास ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होता होगा, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको देखने को मिल जाएगा। तो आज हम इसी को सॉल्व करके आपको दिखाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, वन टाइम verification needed, मतलब इसका verification आप वन टाइम कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे और क्या सब लिखा है, to create post and access other advance feature. आप create post का verification करके YouTube के एडवांस फीचर का भी लाभ उठा सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया, जो YouTube के किसी वीडियो का प्रमोशन कर सकते हैं, फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, इमेज पोल डाल सकते हैं, उसके बाद क्वेश्चन क्विज पूछ सकते हैं और भी बहुत कुछ। तो इसका जो verification है आप कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन दिया गया है verification के लिए। फर्स्ट है वीडियो verification, मतलब कि आप यूज़ वीडियो verification का उपयोग करके भी इसका verification कर सकते हैं। जैसे कि इसका अप्रूवल टाइम है, जैसे देखिए usually up to one day, इसका अप्रूवल टाइम वन डे लगता है इसमें। और we help you create a thirty second video of yourself, मतलब कि आपको खुद का, आप जिसका भी ये चैनल है आपका, अगर आपका चैनल है YouTube का, तो आपको खुद का तीस सेकंड का वीडियो जो है अपलोड करना है और एक दिन के अंदर, मतलब चौबीस घंटा के अंदर आपका जो ये verification है वो हो जाएगा। तो ये कैसे करना है ये हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। उसको देख सकते हैं सेकंड है यहाँ पे यूज़ योर वैलिड आईडी, मतलब आपने किसी भी वैलिड आईडी का उपयोग करके इसका verification कर सकते हैं। इसमें भी आपको 24 घंटा का टाइम लगेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, take a photo of your valid ID like a passport और ड्राइविंग लाइसेंस। तो अगर आपके पास पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड है तो आप उसका उपयोग करके भी इस पर verification कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड है बिल्ड चैनल हिस्ट्री, मतलब आप अपने चैनल हिस्ट्री का उपयोग करके भी इसका verification कर सकते हैं। देख सकते हैं इसके लिए नीचे में लिखा हुआ है usually up to two months, इसके लिए आपको दो महीने का समय लगेगा। Build history automatically as you grow your channel and follow the community guidelines, मतलब कि आपको अपने चैनल पे कम्युनिटी गाइडलाइन के अंदर रह के वीडियो अपलोड करना है और दो महीने के अंदर आपका चैनल जो है वेरीफाई हो जाएगा create a post के लिए। तो यहाँ पे दो मंथ लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअल में दो मंथ लगता नहीं है। अगर आप कम्युनिटी गाइडलाइन के अंदर वीडियो को अपलोड करते हैं, 10 से 15 वीडियो आप अपलोड करिएगा, आपका जो ये verification है वो हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपको वीडियो verification करके दिखाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो verification का ऑप्शन है। तो इस वीडियो में हम आपको यही वीडियो verification करके दिखाएंगे और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें हम आपको ये यूज़ your valid ID और चैनल हिस्ट्री पे जो इसका verification है वो करके दिखाएंगे। तो चलिए इसमें वीडियो verification के लिए आपको करना क्या है, तो सिंपली आपको यूज़, यूज़ verification पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। तो देख सकते हैं one more step before video verification यहाँ पे आ गया। देख सकते हैं before your start your video, video verification first verify your phone number to help us make sure that you are not a robot. ठीक, उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है। तो आपको यहाँ पे अपना जो है फ़ोन नंबर डालना है। तो चलिए हम अपना फ़ोन नंबर फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स फ़ोन नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक टेक्स्ट मी और एक कॉल मी। तो आप किसी का भी उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए हम टेक्स्ट मी का उपयोग कर लेते हैं और यहाँ पे गेट कोड पे क्लिक करना है। अब जो है हमें एक एसएमएस के द्वारा एक ओटीपी मिलेगा। तो चलिए हम देख लेते हैं, ओटीपी यहाँ पे फिल कर लेते हैं अपना। फ्रेंड्स हमने ओटीपी फिल कर लिया, उसके बाद फ़ोन नंबर जो है मेरा वेरीफाइड हो चुका है। तो देख सकते हैं ये अब है क्रोम से ओपन होता है। तो देख सकते हैं ये क्रोम में आ चुका है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो गया और यहाँ पे देखिए ऊपर में लिखा हुआ है एग्री टू video verification. उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे जो है तीन पॉइंट बना हुआ है, verify that you are real person and have been suspended for violating you YouTubers policies. मतलब ये वेरीफाई करेगा वीडियो से जो आप जो है रियल पर्सन है YouTube का, और भी बहुत कुछ इसमें जो आपका जो कोई चैनल है वो आपका रियल है या नहीं। उसके बाद अगर आप किसी दूसरे फ़ोन में लॉगिन करते हैं तो उसमें भी आपको सिक्योरिटी का हेल्प मिलेगा, जो कोई और आपका चैनल लॉगिन नहीं कर सकता है।
बाद ये भी चेक करता है कि आप कहीं रोबोट तो नहीं है, तो इसलिए वीडियो verification किया जाता है।
और भी बहुत कुछ है तो आप यहाँ से वो पढ़ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक बक्सा दिखेगा, इसमें आपको टिक कर लेना है और उसके बाद I agree पे क्लिक करना है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, tips for a good video. आपको यहाँ पे टिप्स दिया गया है, hold your phone at eye level in front of face. आपको अपना फ़ोन जो है आई लेवल के फेस में ऐसे करके रखना है, वो वहाँ पे भी आपको बता देगा। उसके बाद make sure that nothing covers your eyes, आपके आइज़ पे चश्मा वगैरह नहीं होना चाहिए। उसके बाद नोज़ और माउथ, नोज़ और माउथ पे भी कुछ मतलब कपड़ा वगैरह नहीं होना चाहिए। उसके बाद सच अ सनग्लासेज, फैब्रिक और ए हैट, और आपके सिर पे टोपी भी नहीं रहना चाहिए और सनग्लास के बारे में भी तो दिया हुआ है। मतलब कुल मिला के ये है कि आपके सर पे टोपी नहीं रहना चाहिए, उसके बाद गूगल्स नहीं रहना चाहिए और फेस ढका हुआ नहीं रहना चाहिए वीडियो verification के टाइम में। तो ये सब आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है, तो हम इसको थोड़ा सा हटा लेते हैं। अब हमको क्या करना है, इसको क्लोज में रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा हमको दूर कर लेना है, ये टू क्लोज बता रहा था वहाँ पे। तो ये देख सकते हैं हमको बोल रहा है ऐसे तीर करने के लिए फेस को, तो हम ऐसे कर रहे हैं। देख सकते हैं मेरा जो वीडियो verification है वो हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोड योर वीडियो, यहाँ पे लिखा गया है अपलोड योर वीडियो. और ये देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो वीडियो verification है वो हो चुका है। और यहाँ पे thanks for submitting your video verification, Google now need to review your video that usually take up to 24 hours. मतलब कि इस वीडियो verification के लिए हमको 24 आवर का टाइम लगेगा। और जैसे ये वीडियो verification 24 आवर में सक्सेसफुल हो जाएगा, हमारा जो create a post है वो इनेबल हो जाएगा। और ईमेल के द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा ईमेल आईडी है उस पर हमें मैसेज आ जाएगा।
इसके बाद फिर से
YouTube में आना है और यहाँ पे आपको एक प्लस वाला आइकॉन दिख जाएगा, फिर से आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको create a post वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में लिखा है video verification in review, this usually take 24 hour, you can check the status of your request और delete your video in your Google account. आपका जो वीडियो verification है वो 24 आवर में कंफर्म हो जाएगा। और अगर ये कंफर्म हो जाता है तो आपके गूगल अकाउंट पे आपको मैसेज मिल जाएगा। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आपको इस गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक करना है। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करिएगा आपका जो गूगल अकाउंट है वो ओपन होने लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है, तो देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, वीडियो verification, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है your video verification allow to use certain Google services. और ये जो है इन रिव्यू में है, यहाँ पे देख सकते हैं अभी ये रिव्यू में है। 24 आवर के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जो आपका जो वीडियो verification है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं जो यहाँ पे भी कुछ लिखा हुआ है, तो ये सब आप खुद से भी पढ़ सकते हैं। तो देख सकते हैं ऐसे आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसमें अगर आपको कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगे और वीडियो से हेल्प मिले तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को ऐसी ही जानकारी के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। थैंक यू, जय हिंद।